अस्सलाम वालेकुम। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की सातवीं क्लास है। आज हम सीखेंगे रेफरेंस। रेफरेंस में जितने भी ऑप्शन हैं उनका क्या काम है और इनको कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। तो क्लास शुरू करते हैं। टेबल ऑफ कंटेंट्स से। टेबल ऑफ कंटेंट्स इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले मुझे कुछ हेडिंग्स चाहिए। जैसे कि हम कोई किताब लिख रहे हैं तो उसके हम लेसन वाइज हम लिखते हैं कि लेसन वन, और होम में जाके मैं इसको दे देता हूँ हेडिंग वन, और इस तरीके से मैं यहाँ पे फिर नीचे लिख देता हूँ लेसन वन पॉइंट टू। इसको मैं हेडिंग दे देता हूँ टू, और फिर थोड़ा नीचे आके यहाँ पे मैं देता हूँ लेसन वन पॉइंट थ्री। इसको भी मैं हेडिंग दे, दे देता हूँ नंबर टू की हेडिंग, और यहाँ पे मैं फिर शुरू करता हूँ लेसन टू। इसको मैं फिर दोबारा हेडिंग वन देता हूँ। ये हेडिंग मैं क्यों डाल रहा हूँ मैं आपको बताऊँगा आगे कि ये हेडिंग कहाँ पे मुझे काम आएगी। और यहाँ पे मैं देता हूँ हेडिंग लेसन टू पॉइंट वन, और इसको मैं देता हूँ हेडिंग टू, और फिर थोड़ा नीचे आके मैं यहाँ पे देता हूँ लेसन टू पॉइंट टू, और इसको मैं दे देता हूँ हेडिंग टू, और उसके बाद मैं यहाँ पे देता हूँ लेसन टू पॉइंट थ्री हेडिंग टू, और उसके बाद मैं यहाँ पे फिर आऊँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा लेसन थ्री, और इसको मैं दूंगा हेडिंग वन। ये लेसन थ्री हो गया हमारा। और फिर मैं यहाँ पे दूंगा लेसन थ्री पॉइंट वन, इसको मैं हेडिंग दूंगा, और उसके बाद मैं यहाँ पे दूंगा लेसन three point two, heading two डालूँगा और यहाँ पे मुझे कुछ और मैटर चाहिए, equal to R A random five comma five कि मुझे कुछ अल्फाज चाहिए, पेजों को भरना है तो मुझे रफ अल्फाज चाहिए, तो मैं रैंडम लिख के और पांच कॉलम पांच rows bracket on bracket off करके इंटर प्रेस करूँगा तो ये कुछ मैटर आ जाएगा। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लेसन थ्री पॉइंट थ्री। तो इस तरीके से आप जब बुक बना रहे होते हैं तो आप जब उसमें लेसन नंबर डाल रहे हैं तो यहाँ पे हमारा एक काम और भी करेंगे, क्योंकि जब भी लेसन वन एंड होता है तो जब लेसन टू स्टार्ट करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले हमें पेज ब्रेक डालना होता है ताकि लेसन टू जो है वो फिर नए पेज से शुरू हो जाए। आप लेसन टू लिख के यहाँ पे किसी भी सब्जेक्ट का नाम डाल सकते हैं कि आप जो लेसन लिख रहे हैं या कोई मजमून वगैरह लिख रहे हैं, मजमूनों का आप जो है ना बुक वगैरह बना रहे हैं तो आप हेडिंग इस तरीके से ही डालते जाएंगे। यहाँ पे मैं जैसे ही वन पॉइंट थ्री लेसन मेरा ख़त्म हो रहा है तो जब लेसन नंबर टू जो मेरा आ रहा है तो वहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको लेसन नंबर टू को नेक्स्ट पेज पे लेके जाने के लिए पेज में आऊँगा और पेज ब्रेक में नेक्स्ट पेज ब्रेक कर दूंगा ताकि जो मेरा लेसन टू है वो नए पेज से शुरू हो। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि लेसन वन यहाँ पे हमारा ख़त्म हो गया वन पॉइंट थ्री के बाद। उसके बाद आप जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो है हमें लेसन टू स्टार्ट करना पड़ेगा। तो होम में मैं जाऊँगा, जैसे कि मैंने आपको पहली वाली क्लासों में बताया, शो एंड हाइड को क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे कुछ दिखाएगा। ये देखें, ये बता रहा है कि आपने जो है यहाँ पे सेक्शन ब्रेक का जो है ऑप्शन इस्तेमाल किया हुआ है। ये बड़े काम की चीज़ होती है, अगर आप इस पेज पे लिखना चाहेंगे तो आप नहीं लिख पाएंगे जब तक आप इसको सेक्शन ब्रेक को ख़त्म नहीं करेंगे यहाँ से। तो जब आप शो एंड हाइड में आएंगे और चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे पेज ब्रेक लगा हुआ है। तो आप यहाँ से शो एंड हाइड से देख के और वहाँ से पेज ब्रेक हटा के आप दोबारा उसी पेज पे ही काम करना शुरू कर सकते हैं। मैं इसको फ़िलहाल हाइड कर देता हूँ। तो जब लेसन टू मेरा चल रहा है तो जब नीचे आएंगे, जैसे ही लेसन टू मेरा ख़त्म होने और लेसन थ्री स्टार्ट होगा तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसको मैं पेज लेआउट में ब्रेक्स में नेक्स्ट पेज कर दूंगा ताकि जो मेरा लेसन थ्री है वो नेक्स्ट पेज में चला जाए। तो इस तरीके से आप काम करेंगे। जैसे ही आपका लेसन या कोई मज़मून वगैरह आप टाइप कर रहे हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि आपका मज़मून जो है टेबल ऑफ कंटेंट्स में आप सेटिंग करना चाहते हैं, आपका कौन सा मज़मून कौन से पेज नंबर पर पड़ा हुआ है, तो आप टेबल ऑफ कंटेंट्स में ये वाली सेटिंग कर सकते हैं। तो मैं रेफरेंस में जाता हूँ और मुझे ऊपर का पेज एक ब्लैंक चाहिए, जैसा कि पहले वाली क्लासों में हम पढ़ चुके हैं और ये सीख चुके हैं कि खाली पेज हमें अब कहाँ से मिलेगा। तो कर्सर को मैं ऊपर रख के पेज लेआउट में जाऊँगा, इंसर्ट में जाऊँगा और यहाँ से मैं कर दूँगा ब्लैंक पेज। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा आप देखेंगे कि ऊपर जो है मुझे एक खाली पेज मिल गया और जो मैटर है मेरा वो नीचे चला गया। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा फर्स्ट पेज पे और रेफरेंस में जाऊँगा, insert index, table of contents. Table of contents में आप देखेंगे कि मुख्तलिफ़ किस्म की जो टेबल ऑफ कंटेंट्स है वो बनी हुई हैं। आप यहाँ से कोई भी टेबल ऑफ कंटेंट्स दे सकते हैं। जैसे कि मैं इसको टेबल ऑफ कंटेंट्स नंबर टू दे रहा हूँ। तो जैसे ही मैं क्लिक करूँगा आप देखेंगे कि ये मुझे बता रहा है कि जो आपका लेसन वन है वन पॉइंट टू जो है वो टू नंबर पेज पे है और लेसन वन पॉइंट थ्री जो है वो भी टू नंबर पेज पे है। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं अगर आप कोई भी नीचे तब्दीली करना चाहते हैं, अगर कोई लेसन बढ़ाना चाहते हैं, तो इसमें एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप यहाँ से अपडेट भी कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। सिर्फ आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा तो जो आपकी ये टेबल ऑफ कंटेंट्स हैं वो अपडेट हो जाएगी। मैं नीचे आता हूँ और अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ लेसन वन पॉइंट फोर और यहाँ पे मुझे कुछ मैटर चाहिए। ये इसलिए काम नहीं कर रहा दोस्तों कि मैंने इसके ऊपर पेज ब्रेक लगा दिया था। तो फ़िलहाल मुझे यहाँ से जो है पेज ब्रेक ख़त्म करना पड़ेगा। जैसे ही मैं डिलीट का बटन प्रेस करूँगा तो पेज ब्रेक जो है वो ख़त्म हो जाएगा और इसको मैं हेडिंग वन दे दूँगा और यहाँ पे मैं इंटर प्रेस करूँगा। मुझे कुछ मैटर चाहिए, R A N D two five comma five और इंटर प्रेस करूँगा। यहाँ पे मैंने डाल दिया इसको कि लेसन वन पॉइंट फोर और यहाँ पे मैं दे दूँगा लेसन वन पॉइंट फाइव। इसको मैं हेडिंग दूंगा हेडिंग टू और इसको भी मैं हेडिंग दूंगा हेडिंग टू। तो टेबल ऑफ कंटेंट्स में मैं जाऊंगा और यहाँ पे मैं जैसे अपडेट को क्लिक करूँगा तो ये पूछ रहा है कि अपडेट पेज नंबर ओनली या अपडेट इंटायर टेबल। मैं बोलूँगा अपडेट पेज नंबर ओनली, माफ़ कीजिएगा। जैसे ही मैं इसको क्लिक करूँगा अपडेट एंटायर टेबल, मैं जैसे क्लिक करूँगा एंटायर टेबल को तो यहाँ पे ये मुझे ऑटोमेटिक ही शो कर देगा कि 1.4 आपने लेसन इसमें ऐड किया है और 1.5 भी आपने लेसन जो है पेज नंबर चार पे आ रहा है वो आपने ऐड किया हुआ है। देखिए लेसन टू जो है हमारा वो पेज नंबर फोर पे आ रहा है। मैं क्या करूँगा, इस लेसन टू को नेक्स्ट पेज पे लेके जाऊँगा, सेम वही ऑप्शन पेज में जाऊँगा, ब्रेक्स में नेक्स्ट पेज करूँगा तो आप देखेंगे कि ये लेसन जो टू मेरा है वो नेक्स्ट पेज पे चला गया। यहाँ पे मैं डिलीट बटन का डिलीट बटन प्रेस करूँगा क्योंकि जो ऊपर ज़्यादा स्पेस आ रहा है उसको ख़त्म करना है मुझे। और यहाँ पे मैं जाके टेबल में और यहाँ से मैं अपडेट करूँगा तो सेम वही ऑप्शन आप कहेगा अपडेट इंटायर टेबल को क्लिक करूँगा और ओके कर दूँगा। तो ये मुझे बताएगा कि अब जो है लेसन टू आपका है वो पेज नंबर फाइव पे चला गया है और लेसन टू पॉइंट वन जो है वो पेज नंबर फाइव पे, लेसन टू पॉइंट टू जो है वो पेज नंबर सिक्स पे। अगर आप चाहें तो टेबल ऑफ कंटेंट्स में आप यहाँ से भी अपडेट कर सकते हैं और यहाँ से ऐड टेक्स्ट, यहाँ पे भी जो मैंने लेसन डाले हुए हैं अगर आप लेसन नहीं दे सकते लेवल वन कर सकते हैं तो आप यहाँ से भी दे सकते हैं। और टेबल में जाके आप इंसर्ट टेबल ऑफ कंटेंट्स और यहाँ से आप टेबल रिमूव कर सकते हैं। अगर आपको टेबल नहीं चाहिए तो आप यहाँ से टेबल रिमूव कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है टेबल ऑफ कंटेंट्स का। अब हम कंट्रोल जेड करते हैं ताकि दोबारा वहीं पर ही आ जाए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, वो है हमारा इंसर्ट साइटेशन। इंसर्ट साइटेशन का क्या काम होता है कि जैसे कि मेरी लेसन वन की ये वाली जो पैराग्राफ है ये मैंने किसी बुक से ली है, उठाई है, उसकी कॉपी की है, या किसी वेबसाइट से मैंने ये चीज़ कॉपी की है और उस वेबसाइट पे कॉपीराइट का ऑप्शन लगा हुआ है, तो मैं यहाँ पे इंसर्ट साइटेशन जो है लगा दूंगा, साइटेशन एंड बिब्लियोग्राफी।
तो वहाँ पे मैं मार्क करना चाहता हूँ कि मेरी जो ये चीज़ है मैंने इसको एक वेबसाइट से उठाया, तो मैं इसको क्या करूँगा, इस पैराग्राफ पे खड़े होकर और इंसर्ट साइटेशन में जाऊँगा, add a new source. Add a new source को मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि मेरे सामने ये आपके सामने विंडो आएगी और इस विंडो में क्रिएट अ सोर्स के आपके सामने ऑप्शन आएंगे। आप यहाँ से किताब का ऑप्शन भी डाल सकते हैं, बुक सेक्शन में डाल सकते हैं और जनरल आर्टिकल, आपने जो भी चीज़ कॉपी की हुई होती है तो यहाँ से आप दे सकते हैं कि आपने कौन सी चीज़ कहाँ से उठाई है, जैसे कि इंटरव्यू वगैरह है और इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, आप कहीं से भी ये चीज़ उठा सकते हैं। जैसे कि मैं बोलता हूँ बुक, ये बुक किसका है, अथराइजेशन कौन है, शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई, और बुक का टाइटल है शाह जो रिसालो, और कौन से ईयर में जो है ये बुक छपी थी, मैं इसको बोलता हूँ ये बुक जो है 2000 में छपी थी, और कौन से शहर में छपी थी, भिट शाह, और पब्लिशर कौन है इसका, मैं बोलता हूँ इसको सिंध टेक्स्ट बुक। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से इसको एडिट करेंगे और यहाँ पे मैं इसको कर दूँगा ओके। तो सॉरी, ये चीज़ मुझे पैराग्राफ के नीचे देनी थी, कंट्रोल जेड करता हूँ और पैराग्राफ के एंड में जो है मैं जाके इंसर्ट साइटेशन, ये देखें भिट शाह की जो मैंने साइटेशन बनाई हुई थी वो यहाँ पे ऑलरेडी बनी हुई है और इसको मैं जैसे क्लिक करूँगा तो ये पैराग्राफ के एंड में आएगा, आपको यहाँ पे कुछ शो करेगा, ये आपको कुछ बताएगा कि ये चीज़ आपने जो लिखी हुई है ये शायद आपने किसी वेबसाइट से बुक उठाया हुआ है या किसी बुक कंपनी से आपने ये चीज़ जो है ना पैराग्राफ लिखी है, तो ये ऑप्शन उसमें इस्तेमाल होता है। अब मैं यहाँ पे मज़ीद इसको बढ़ाता जा रहा हूँ, जैसे कि ये मेरी साइट है, इंसर्ट न्यू सोर्स, और इसको मैं जाके देता हूँ कि ये मैंने वेबसाइट जो है देखी है, और ये मैंने वेबसाइट जो देखी है वो है सिंध पाकिस्तान, और name of website page Sindh Pakistan. आप जैसे कोई भी वेबसाइट देखते हैं, देख रहे हैं, उसमें से कोई आप आर्टिकल वगैरह कॉपी करते हैं तो आप उसकी यहाँ पे साइटेशन दे सकते हैं, इंसर्ट अ साइटेशन, और नेम ऑफ वेबसाइट, किसकी वेबसाइट है, तो मैं इसमें बोलूँगा मोहम्मद अली और कौन से ईयर में ये वेबसाइट बनी थी, तो मैं इसको दूंगा कि ये 2009 में बनी थी और इसका मंथ था 5 और इसका जो डे है वो है 10। तो ईयर एक्सिड मैंने कौन से साल में देखी, तो मैं इसमें लिखूँगा कि ये चीज़ जो है मैंने 2020 में देखी, कौन से मंथ में देखी, तो इसमें मैं लिखूँगा मैंने इसको 8 मंथ में चेक किया था। और डे एक्सेस्ड, तो इसमें मैं लिखूँगा कि मैंने इसको 10 अगस्त को इस वेबसाइट को देखा था और ये पैराग्राफ मैंने वहाँ से कॉपी की थी। और यहाँ पे मैं देखिए ये नीचे आपके सामने ऑप्शन देता हुआ आएगा कि एग्जाम्पल के हिसाब से आपको इसमें क्या-क्या लिखना है। मैं इसमें लिख रहा हूँ एच टी टी पी और डब्ल्यू डब्ल्यू Sindh Pakistan dot com. इस तरीके से आप यहाँ पे यू आर एल कॉपी करके पेस्ट भी कर सकते हैं और टाइप भी कर सकते हैं। और जो मैं ओके कर दूँगा तो यहाँ पे ये मुझे कुछ शो कर रहा है कि आपने जो है यहाँ पे कुछ लिखा है। मैं अब सबसे नीचे जाऊँगा, पेज के एंड में जाऊँगा और पेज के एंड में मैं इसको देखूँगा कि जो जो मैंने वेबसाइट कॉपी की है और वहाँ पे मैं इसको यहाँ से आप स्टाइल भी दे सकते हैं इस तरीके से कि आपने यहाँ पे किस तरीके से लिखनी है और आपके पास किस तरीके से शो हो। तो मैं यहाँ से इसके स्टाइल भी देख सकता हूँ और इस तरीके से ये बिब्लियोग्राफी, तो बाद में जब एंड में मेरी कंप्लीट हो जाएगी ये चीज़, जैसे ही मैं इसको बिब्लियोग्राफी को क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे इसने मुझे बताया है कि आपने जो चीज़ें इस बुक में लिखी हैं वो इस किताब से लिखी हुई है, जो ये आपने चीज़ें लिखी हैं ये आपके कौन से किताबों से लिखी हुई थी और कौन सी वेबसाइट से आपने ये चीज़ें कॉपी की है। तो आखिर में आप पेज की एंड में बिब्लियोग्राफी डाल सकते हैं। तो इसी तरीके से ही मैं आगे मज़ीद बढ़ा बढ़ता हूँ क्लास में। अब मार्क एंट्री, मार्क एंट्री का क्या काम होता है कि जब हम कोई बुक पढ़ रहे होते हैं तो कुछ मेन अल्फाज होते हैं, हम उनको मार्क एंट्री करना चाहते हैं और बुक की जो एंड में वो सारी चीज़ें जो हम ऐड करना चाहते हैं कि जो इसमें मेन मेन अल्फाज हैं, जो मेन मेन टॉपिक पे इस पे बातचीत चल रही है, वो टॉपिक कहाँ पे है और कौन से पेज नंबर पे हमें मिलेंगे। तो मैं क्या करूँगा, इन सबको वहाँ पे मार्क एंट्री करूँगा। तो मैं जैसे कि इसको कर रहा हूँ सिलेक्टेड, इसको मैं करूँगा मार्क एंट्री। तो यहाँ पे ये मुझे बता रहा है कि क्या ये मेन एंट्री है, मैं बोलूँगा हाँ ये मेन एंट्री है, इसको मैं मार्क कर दूँगा। तो ये देखिए 2010 में आपको कुछ इस तरीके से दिखाएगा। तो आप जाएंगे होम में और इसको हाइड को दोबारा क्लिक करेंगे तो ये गायब हो जाएगा। फिर रेफरेंस में आते हैं। अब मैं नीचे फिर जाता हूँ, मैं इसको करता हूँ कंट्रोल्स को कर देता हूँ ताकि ये अल्फाज मेरा मेन है इस पैराग्राफ में। अगर मुझे इस पैराग्राफ में जाना है तो मुझे कौन सा पेज नंबर खोलना चाहिए, तो यहाँ पे मैं फिर करूँगा मार्क एंट्री। तो ये फिर मुझसे पूछ रहा है मार्क एंट्री क्या है, आपकी मेन एंट्री है? मैं बोलूँगा हाँ ये मेन एंट्री है। मैं जैसे ही इसको मार्क कर दूँगा तो फिर वही आपके सामने आ जाएगा और मैं इसको हाइड कर दूँगा यहाँ से कि ये हाइड हो जाए। अब फिर मैं नीचे आऊँगा, ये ऊपर वाले इसमें टेबल्स को कर देता हूँ रेफरेंस में मार्क एंट्री। तो मैं इसको बोलूँगा हाँ ये मार्क एंट्री है और इसको मैं क्लोज़ कर दूँगा। यहाँ से मैं फिर दोबारा हाइड कर दूँगा। पेज की मैं एंड में जाऊँगा, बिल्कुल आखिर में, क्योंकि किताबों की आखिर में ये चीज़ें सारी लिखी हुई होती है। आपने अक्सर देखा होगा काफ़ी किताबों में कि मार्क एंट्री जो होती है वो बता रही होती है आपको कि ये ये अल्फाज हैं, ये आपको कौन से पेज पे मिलेंगे और इस पे जो आपने एक मजमून लिखा हुआ था या कोई पैराग्राफ आपने लिखी हुई है जो आप मार्क करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो रेफरेंस में मैं जाऊंगा, यहाँ पे इंसर्ट इंडेक्स करूँगा। तो जैसे ही मैं इसको इंसर्ट इंडेक्स करूँगा ये आपको यहाँ पे बताएगा कि आपको ये इंडेक्स कितने कॉलम में चाहिए। मैं इसको दो में ही कर देता हूँ। आप चाहें तो यहाँ से तीन कॉलम भी कर सकते हैं, चार कॉलम भी कर सकते हैं, पर मैं कहता हूँ नहीं ये दो कॉलम में ही हो, मैं ओके करूँगा। तो देखिए ये मुझे आप बता रहा है कि कंट्रोल जो है वो पेज नंबर थ्री पे है और सिलेक्टेड जो है वो पेज नंबर टू पे है और टेबल्स जो है वो पेज नंबर टू पे है। तो इस तरीके से आप मार्क एंट्री अपने हिसाब से अपनी मर्ज़ी से भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास कोई बड़ी बुक है ऑनलाइन, आपने कोई बुक कॉपी की हुई है और आप उसको मार्क एंट्री करना चाहते हैं कि मुझे ये चीज़ दोबारा पढ़नी है या कभी फिर दोबारा इसको मुझे देखना है, तो आपने मार्क एंट्री करके अगर रखा हुआ होगा अपने कंप्यूटर में उसका वर्ड की फ़ाइल में, तो आप वहाँ से चेक करके और मार्क एंट्री के ऑप्शन में जाकर आप चेक कर सकते हैं कि ये पैराग्राफ या ये मजमून आपका कहाँ पे पड़ा हुआ है, कौन से पेज पे। हम चलते हैं इंसर्ट एंड नोट और insert foot note. Insert end note और फुट नोट का क्या काम होता है, जैसे कि ये पेज नंबर वन पे मैं खड़ा हुआ हूँ और यहाँ पे मैं इसको करता हूँ इंसर्ट एंड नोट। मैं जैसे इसको क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि ये नीचे कुछ नोट की तरह दिखाई देगा और जब मैं ऊपर जाऊँगा तो ये जहाँ पे मैं खड़ा हुआ था ऊपर लेसन वन पे, तो ये आपको एंड में जो दिखाएगा वो बोलेगा क्या आप यहाँ पे कुछ नोट लिखना चाहते हैं, क्या लिखना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कि इस वेबसाइट को मज़ीद पढ़ने के लिए यहाँ पे क्लिक करें, क्लिक हेयर मोर इंफॉर्मेशन, और यहाँ पे मैं इसको लिंक भी दे सकता हूँ, जैसे पहले हम पढ़ चुके हैं कि आप लिंक भी डाल सकते हैं। हाइपर लिंक में जाके यहाँ पे मैं कोई भी एक इसको लिंक दे सकता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे इसको दे रहा हूँ H T T P W W dot Sindh Pakistan dot com, तो इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे मैंने इसको लिंक पे डाल दी है और फुट नोट में आपके एंड में जो है वो लिंक शो करेगा कि अगर आप इसको मज़ीद पढ़ना चाहते हैं इस चीज़ को, तो आप जैसे ही यहाँ पे कंट्रोल को होल्ड ऑन करके और क्लिक करेंगे तो आपके सामने वेबसाइट खुल जाएगी, क्योंकि मैंने इसमें लिंक डाली हुई थी। और एंड नोट जो होता है यहाँ पे देखें, ये फुट नोट जो मैंने डाला था यहाँ पे एक नंबर शो हो रहा है रोमन अदद में। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, ये देखें छोटा सा एक रोमन अदद में वन शो हो रहा है और यही वन मेरा फुट नोट जो है नीचे बता रहा है कि ये जो है पैराग्राफ थी मेरी वो एक जैसी ही थी जो कंटिन्यू चल रही थी, उसकी फुट नोट मैंने नीचे डाल दिया कि अगर आप मज़ीद ये चीज़ पढ़ना चाहते हैं तो मैं कंट्रोल को होल्ड ऑन करूँगा और क्लिक करूँगा तो मेरे सामने एक नया पेज खुल जाएगा वो गूगल क्रोम में। तो दोस्तों ये रेफरेंस का काम था। अगर आपको मज़ीद कुछ सवाल करने हैं तो आप कमेंट्स किया करें। अगर आपको कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही है इसके अंदर तो आप सवाल कर सकते हैं कमेंट्स में, तो इंशाल्लाह वो चीज़ मैं आपको क्लियर करके और दूसरी वीडियो में मैं आपको बना के शेयर कर दूंगा। इसी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।